अक्षय तृतीया के दिन जरूर अपनाएं तुलसी के ये उपाय, मां लक्ष्मी खटखटाएंगी घर का दरवाजा। अक्षय तृतीया, जिसे वैशाख शुक्ल पक्ष तृतीया के नाम से भी जाना जाता है, हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया को ही बहुत महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है। यह दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को समर्पित है। मान्यता है कि इस दिन की गई पूजा और दान अक्षय फल देते हैं। साथ ही इस दिन तुलसी पूजा का भी बहुत खास महत्व माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन तुलसी की पूजा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। तुलसी, जिसे पवित्र पौधा भी कहा जाता है, हिंदू धर्म में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखती है। यह माना जाता है कि तुलसी के पत्तों में माता लक्ष्मी का वास होता है, इसलिए अक्षय तृतीया के दिन तुलसी के साथ कुछ विशेष उपाय करने से आर्थिक समृद्धि प्राप्त हो सकती है। तुलसी पूजा को करने से व्यक्ति को संतान की प्राप्ति, धन संपत्ति की वृद्धि और स्वास्थ्य की रक्षा मिलती है। अक्षय तृतीया के दिन तुलसी पूजा करने से उत्तम अनुष्ठान, धर्म कर्म और दान पुण्य की महिमा अधिक बढ़ जाती है। अक्षय तृतीया के दिन तुलसी के पौधे की पूजा करने से नकारात्मक ऊर्जा का निवारण होता है और वास्तु दोषों का निवारण होता है। इसके अलावा तुलसी पूजा से परिवार में एकता, प्रेम और भगवती कृपा का आशीर्वाद मिलता है। विद्यार्थियों, व्यापारियों और व्यक्तिगत उन्नति के लिए तुलसी पूजन का अत्यंत महत्व है। इस दिन भगवान विष्णु और माता तुलसी की पूजा करने से व्यक्ति को सफलता, खुशहाली और धर्म का पालन करने की शक्ति प्राप्त होती है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अक्षय तृतीया कब है, इसका शुभ मुहूर्त क्या है और अक्षय तृतीया के दिन तुलसी के कौन से उपाय करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान श्री हरि विष्णु जी का आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में जय श्री हरि विष्णु जरूर लिखें। चलिए सबसे पहले जानते हैं अक्षय तृतीया कब है और इसका शुभ मुहूर्त क्या है। अक्षय तृतीया का प्रारंभ 10 मई शुक्रवार को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर होगा और इसका समापन अगले दिन यानी 11 मई के दिन सुबह दो बजकर पचास मिनट पर होगा। और अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त 10 मई के दिन सुबह पाँच बजकर उनचास मिनट से दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट के बीच रहेगा। मान्यता है कि अक्षय तृतीया के दिन शुभ मुहूर्त में किए गए हर एक कार्य में सफलता प्राप्त होती है। आइए अब जानते हैं कि अक्षय तृतीया पर तुलसी के कौन से उपाय करने से शुभ परिणाम देखने को मिलते हैं। नंबर एक, अक्षय तृतीया के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी के साथ तुलसी की भी पूजा करनी चाहिए। मान्यताओं के अनुसार अक्षय तृतीया के शुभ अवसर पर जो भी व्यक्ति तुलसी की पूजा करता है, उसके घर परिवार में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। अक्षय तृतीया के दिन शाम के समय तुलसी जी के सामने दीपक जलाकर आरती अवश्य करें, इससे आपकी सभी आर्थिक समस्या दूर हो जाएगी। नंबर दो, तुलसी में मां लक्ष्मी का वास माना गया है। ऐसे में अगर तुलसी के कुछ पत्ते अक्षय तृतीया के दिन लाल कपड़े में लपेटकर घर की तिजोरी में रखेंगे तो इससे धन बाधित करने वाले दोष दूर होंगे और घर में धन का संचार होने लगेगा। नंबर तीन, पीले फूल चढ़ाएं। अक्षय तृतीया के दिन मंदिर जाकर भगवान विष्णु को पीले फूलों के साथ तुलसी के कुछ पत्ते भी चढ़ाने चाहिए। ऐसा करने से भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी की भी कृपा भक्त पर होती है। नंबर चार, तुलसी के पत्ते एक मुट्ठी चावल के साथ लाल कपड़े में बांधकर अपने पर्स या वॉलेट में रखने से तरक्की के मार्ग खुलते हैं। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो निश्चित ही आपको आपके काम में सफलता प्राप्त होगी और आपकी आय में भी वृद्धि होगी। नंबर पाँच, स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। अक्षय तृतीया के दिन तुलसी पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं और तुलसी की पूजा में धूप, दीप, गंध, पुष्प आदि जरूर अर्पित करें। ऐसा करने से विष्णु जी प्रसन्न होते हैं। नंबर छः, अक्षय तृतीया के दिन तुलसी की पूजा करने के बाद तुलसी के पास घी का दीपक जरूर जलाएं और तुलसी में काले तिल भी चढ़ाएं। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि का वास स्थापित होगा और घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाएगी, जिससे घर में सुख शांति बनी रहेगी। नंबर सात, तुलसी के पौधे को अक्षय तृतीया के दिन कलावा बांधना भी शुभ माना जाता है। इस दिन तुलसी के पौधे को कलावा बांधने से ग्रह दोष से छुटकारा मिल जाता है और मां लक्ष्मी का साक्षात घर में वास हो जाता है।
नंबर आठ, तुलसी की जड़ का उपाय। अक्षय तृतीया के दिन तुलसी के पौधे की जड़ लेकर उसे लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी या पर्स में रखें। मान्यता है कि ऐसा करने से माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और धन में वृद्धि होती है। नंबर नौ, तुलसी के पत्तों का उपाय। अक्षय तृतीया के दिन तुलसी के ग्यारह पत्ते लेकर उन्हें गंगाजल में धोकर भगवान विष्णु को अर्पित करें। इसके बाद इन पत्तों को अपने व्यवसाय स्थल या घर के मुख्य द्वार पर लगा दें। मान्यता है कि ऐसा करने से कार्य में सफलता मिलती है और नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। नंबर दस, विष्णु जी के भोग में रखें तुलसी का पत्ता। विष्णु जी की पूजा और भोग तुलसी के बिना अधूरी मानी जाती है। अक्षय तृतीया के दिन नारायण की पूजा में तुलसी रखना बिल्कुल भी न भूलें। विष्णु जी के प्रसाद में तुलसी के कुछ पत्ते डालने से जातक की हर इच्छा शीघ्र पूर्ण हो जाती है। साथ ही उसकी धन से जुड़ी सभी दिक्कतें भी दूर हो जाती है। नंबर ग्यारह, अक्षय तृतीया के दिन घर में लगाएं तुलसी का पौधा। हिंदू धर्म में तुलसी का पौधा काफी पवित्र होता है। घर या आंगन में तुलसी का पौधा लगाने से आसपास का वातावरण शुद्ध और सकारात्मक रहता है। इसके अलावा जिस घर में तुलसी का पौधा रहता है वहां विष्णु जी के साथ लक्ष्मी जी का भी वास रहता है। ऐसे में अगर आपके घर में तुलसी का पौधा नहीं है तो अक्षय तृतीया के दिन जरूर लगा लें। इससे आपके घर में साल भर मां लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। वहीं अगर आप व्यापार करते हैं तो आपका कारोबार प्रगति करेगा। आपको नए व्यापार में हाथ आजमाने या फिर अपने कारोबार की नई शाखा खोलने के कई अवसर मिलेंगे। आपको भारी मात्रा में मुनाफा होने के प्रबल योग बनेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आपके अपने चैनल Rangila Baba official को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।